हेलो स्टूडेंट्स तो ये है आपकी क्लास फर्स्ट की इंग्लिश की बुक और आज हम रीड करेंगे इसका यूज़ इसका चैप्टर 19 19 और इसका, इस चैप्टर का नाम है यूज़ ऑफ नो। पहले वीडियो में हमने जाना था यूज़ ऑफ यस के बारे में, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे यूज़ ऑफ नो के बारे में, मतलब नो का प्रयोग। नो का प्रयोग कहाँ पर, किस जगह पर कर किया जाता है, किस लिए करते हैं, उसके बारे में हम पूरा पढ़ेंगे इस चैप्टर में। Hi, let us learn about the use of no. आइए नो का प्रयोग सीखें। अब चलिए इसको समझते हैं। रीड, अंडरस्टैंड एंड लर्न। पढ़िए, समझिए एवं याद कीजिए। मतलब आपको पढ़ना भी है, इसे समझना है, उसके बाद इसे याद करना है, याद रखना है कि कस मतलब इसको कहाँ पर किस तरीके से इसका यूज़ किया जाए। नो का प्रयोग किसी प्रश्न का उत्तर नहीं में देने के लिए किया जाता है। मतलब ये आपका क्लियर हो गया तुरंत कि अगर हम नो का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब उत्तर में क्या कह रहे हैं, नहीं कह रहे हैं। कि अगर कोई आपसे कहता है कि क्या आप मार्केट चलेंगे, तो आप नो कह सकते हो या नहीं, ठीक है, इस तरीके से उत्तर दे सकते हो। नहीं मतलब ना होता है, मतलब नो कहें इसका मतलब ना नहीं, मतलब आपको नहीं जाना है। अब आते हैं हम चैप्टर पे। इज़ दिस ए डॉग, क्या यह एक कुत्ता है? इज़ मिस यह, दिस मिस है, सॉरी इज़ मिस है, दिस मिस यह, ए मिस एक, डॉग मिस कुत्ता। क्या यह एक कुत्ता है? No, this is not a dog. This means यह, इज़ मिस है, नॉट मतलब नहीं, ए मिस एक, डॉग मिस कुत्ता। नहीं, यह है एक कुत्ता नहीं है। तो आप देख सकते हो ये कुत्ता है, आपको दिख रहा है ये कि कुत्ता है ये? नहीं, तो ये क्या है? This is a lion, this is a lion. This means ये, यह, इज़ मिस है, ए मिस एक, लॉयन मिस शेर। यह एक शेर है। आप देख सकते हो the king of the jungle, जो आपका जंगल का राजा किसे कहते हैं? शेर को क्या कहते हैं? जंगल का राजा कहते हैं। और आपको बताना है सब्जियों का राजा किसे कहा जाता है, ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं। इज़ दिस ए गन, क्या यह एक बंदूक है? गन मिस होती है बंदूक, ठीक है, जिससे शूट किया जाता है, मारा जाता है, निशाना लगाया जाता है। No, this is not a gun, नहीं, दिस मीन्स ये, इज़ मीन्स है, नॉट मतलब नहीं, ए मीन्स एक, गन मीन्स बंदूक, नहीं यह एक बंदूक नहीं है। दिस इज़ ए पेन, ये आपको बंदूक दिख रही है? नहीं, ये क्या है? एक पेन है। दिस इज़ ए पेन, यह एक कलम है, ये आपकी पेन है। पेन मीन्स क्या होती है? कलम।
अब हम आते हैं अपने थर्ड पॉइंट पर, जो आपका थर्ड पैराग्राफ है। Is this a table क्या यह एक मेज़ है? या आपको मेज़ दिख रही है? नहीं तो आप क्या बोलोगे? No this is not a table यह एक मेज़ नहीं, यह एक मेज़ नहीं है। क्या है ये? कैप है। कैप मीन्स टोपी। This is a cap यह एक टोपी है। अब आते हैं फोर्थ पे। Is this a plate क्या यह एक प्लेट है? ये आपको प्लेट दिख रही है? नो क्या है? ये क्या है? ये एक कप है, ठीक है? No this is not a plate यह एक प्लेट नहीं है। This is a cup यह एक कप है, ठीक है? ये कप है, प्लेट नहीं है। तो इस तरीके से चीज़ जब आप देखोगे अपने घर के सामान, अगर आपसे कोई क्वेश्चन करता है या आप इसका यूज़ भी कर सकते हो, अगर आपकी अम्मी हो, भाई हो या सिस्टर आपकी हो, बहन कोई भी हो तो अगर आपसे क्वेश्चन उन लोग से कहिए कि वो आपसे क्वेश्चन करें घर के कोई भी चीज़ को लेकर और आप उनका यस या नो में आंसर दीजिए तो इससे पता चलेगा कि आपने सीखा क्या है, ठीक है? तो ये हमारा कंप्लीट होता है चैप्टर। I hope कि ये आपको समझ में आए हो और इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें बोलना, यस या नो में आंसर देना। लोगों से कहिए कि वो आपसे क्वेश्चन करें और आप उसका आंसर यस या नो में दीजिए। इससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी बोलने की भी और आपको समझ में भी आ जाएगा कि मतलब किस तरीके से आ, आपने इसे सीखा, बोला। और अगर आपसे स्कूल में भी क्वेश्चन किए जाएंगे तो आप उसका आंसर अच्छे से दे सकते हो। ये चैप्टर आपका राइट नहीं करवाया जाएगा क्योंकि इसमें कुछ राइट करने के लिए नहीं है, इसलिए डायरेक्ट आप लोग का ट्वेंटी चैप्टर राइट करवाया जाएगा। I hope कि जितनी भी वीडियोस जा रही हैं आप लोग देख रहे होंगे और जो भी वर्क जा रहा है उसे आपने कंप्लीट किया होगा, क्योंकि बहुत जल्द हो सकता है कि आपका स्कूल ओपन हो जाए। तो चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। फ़िलहाल के लिए इसे अच्छे से लर्न करें, रीड करें और इसे अच्छे से समझें, अंडरस्टैंड करें। ओके।